टिंडे का नाम सुनते ही ऐसा लगता है कि क्या बोरिंग सब्जी है। तो चलो इसे कुछ इंटरेस्टिंग तरीके से बनाते हैं। टिंडे की एक ऐसी शानदार सब्जी जिसको देखकर ही खाने का मन करेगा। So friends, welcome to Nemo's home kitchen. तो मैं इस वीडियो में दो रेसिपीज़ बना रही हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिए। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बनाऊंगी मसाला टिंडा। तो यहाँ मैंने लिए हैं कुछ टिंडे, इसे अच्छे से धो के साफ़ किए हैं। अब हम मसाला टिंडा बना रहे हैं, तो उसके लिए हम टिंडे को कुछ इस तरह से कट करेंगे। इसे हमें पूरी तरह से स्कूप आउट करना है ताकि हम इसमें हमारा मसाला भर सके। आप चाकू से भी कर सकते हैं या फिर एक स्पून ले लीजिए और उसे उल्टा करके कुछ इस तरीके से टिंडे के अंदर का जो पोर्शन है उसे निकाल लीजिए। इंग्रेडिएंट के डिटेल्स मैंने वीडियो के आखिर में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, उसे भी आप एक बार चेक कर लें। तो हमें कुछ इस तरह से इसकी कटोरी बनानी है। चलिए एक बार फिर से दिखाती हूँ। आप चाकू की मदद से भी काट सकते हैं या फिर ऐसा छोटा स्पून ले लीजिए, उसे उल्टा करके एक हाथ से टिंडे को घुमाते रहिए और इस तरह से टिंडे के अंदर का जो पार्ट है वो निकल जाएगा। अभी आपको बस एक चीज़ ध्यान रखना है, जिस टिंडे को आप स्कूप आउट करेंगे उसका कैप उसी के ऊपर लगाना है, ताकि हम जब इसे पकाएंगे तब ये अच्छी तरह से कवर हो जाएगा। आप वैसे बिना कैप के भी बना सकते हैं, पर उससे क्या होगा ना कि मसाला थोड़ा बाहर आ जाएगा। टिंडे लेते वक्त आप थोड़ा फ्रेश और छोटे साइज़ के टिंडे लीजिएगा, जिसके ऊपर ना कुछ ऐसे वाइट वाइट छोटे छोटे रेशे होंगे। तो यहाँ मैंने सारे टिंडे निकाल लिए हैं। ये देखिए, कैप भी लगा लिया है और ये है टिंडे के अंदर का पार्ट। आप चाहे तो इसी को टिंडे के मसाला में डाल के स्टफ़ कर सकते हैं या फिर इसकी अलग से एक सब्जी बना सकते हैं। और आज मैं आपको इसकी सब्जी कैसी बनती है वो बताऊंगी। ये बहुत ही इजी है और बहुत टेस्टी बनती है। अब हम स्टफिंग करने के लिए मसाला बना लेंगे। तो एक पैन में 1 टेबलस्पून तेल डालें। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे राई, जीरा और एक बारीक कटा हुआ प्याज। मैंने यहाँ एक बड़ा प्याज लिया है, आप मीडियम साइज़ के 2 प्याज भी ले सकते हैं। अब प्याज को अच्छे से भून लेंगे और प्याज जल्दी गल जाए उसके लिए नमक डालेंगे।
प्याज अच्छे से भून गया है। अब इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और धनिया का पेस्ट। इसको भी अच्छे से 10 से 12 सेकंड के लिए भून लेते हैं। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब डालेंगे सूखे मसाले। सबसे पहले हल्दी पाउडर आधा टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, आप धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक तो हमने पहले ही डाल दिया था। अब आधा टीस्पून गरम मसाला डाल के मिला लेंगे। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि अगर आप सिर्फ एक ही सब्जी बनाना चाहते हैं तो टिंडे के अंदर का पोर्शन जो हमने निकाल के अलग से रख दिया था वो इस स्टेज पे आके आप इस मसाला में डाल सकते हैं। पर इस वीडियो में इसकी अलग से सब्जी बनाने वाली हूँ तो इसे अलग से रख देते हैं। अब इसमें डालेंगे सूखा नारियल, रोस्टेड मूंगफली का पाउडर, खसखस और तिल। बस फिर इन सबको अच्छे से मिला लेंगे और 2 मिनट तक पकाएंगे। तो बस टिंडे के लिए अपना मसाला तैयार है। अब इसमें हरा धनिया डाल के गार्निश कर लेंगे। इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं, फिर आगे की प्रोसेस करेंगे। देखिए मसाला अच्छे से ठंडा हो गया है। अब एक छोटे से स्पून से टिंडे के अंदर हम मसाला स्टफ़ करेंगे। बहुत ज़्यादा दबा के मसाला नहीं भरना है, एटलीस्ट 80%, नहीं तो टिंडा पकते वक्त मसाला पूरा बाहर आ जाएगा। अब इसका कैप लगा के इसे बंद कर देते हैं। अगर इतना छोटा स्पून आपके पास नहीं है तो हाथ से मसाला भर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने सारे टिंडे मसाला स्टफ़ करके तैयार कर लिए हैं। अब सेम पैन में 2 से 3 टेबलस्पून तेल डालें। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे दालचीनी और स्टफ़ किए हुए टिंडे। टिंडे को बहुत आराम से डालना है। ध्यान रहे टिंडे का कैप ऊपर साइड में होना चाहिए। अब पैन को थोड़ा शेक कर लेंगे ताकि कोई टिंडा नीचे से ना चिपक जाए। इन सबको अच्छे से प्लेस कर दिया है। अब इसे हम ढक्कन लगा के 10 मिनट के लिए पकाएंगे और बीच में 5 मिनट के बाद एक बार इसे पलट लेंगे।
अब इसे एक बार पलट लेते हैं। आप टोंग या फिर चिमटा भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए टिंडा अच्छे से गल गया है। ऐसा थोड़ा गोल्डन ब्राउन टेक्सचर होना चाहिए। दूसरी साइड से भी इसको पका लेते हैं। 5 मिनट के बाद चेक कर लेंगे। देखिए दूसरे साइड से टिंडे का कैप था तो मसाला के कारण तेल थोड़ा रेड हो गया है। इसको फिर से सीधा कर लेंगे। अगर आपके पास टोंग या फिर चिमटा नहीं है तो आप ऐसे 2 स्पून लेके भी इसे पलट सकते हैं। अब हमने जो मसाला बनाया था उसको हम ग्रेवी बनाने के लिए यूज़ करेंगे। मसाला को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मसाला बनाते वक्त हमने सारी चीज़ें इसमें डाल दी थी, जैसे कि हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट। तो इसीलिए अब हमें कोई मसाले नहीं डालने हैं। अभी आधा ग्लास पानी डाल के इसका ग्रेवी बना लेंगे और इसे 10 मिनट के लिए पकाएंगे। टिंडे अच्छे से गल गए हैं और ग्रेवी भी बहुत टेम्पटिंग लग रही है। अब इसमें डालेंगे मेरा फेवरेट हरा धनिया और गार्निश कर लेंगे। इसे अच्छे से मिला लेते हैं। आप देख रहे हैं ना टिंडा कितना यम्मी लग रहा है। रुकिए मैं आपको थोड़ा पास से दिखाती हूँ। और ये देखिए ग्रेवी। अब इसमें आधा टीस्पून काला मसाला डालेंगे और 2 मिनट के लिए ढक के रखेंगे। तो काला मसाला यहाँ पे पूरी तरह से ऑप्शनल है, मेरे पास था तो मैंने यूज़ कर लिया। तो चलो इसे सर्व कर लेते हैं। उसके बाद हम बनाएंगे दूसरी सब्जी। टिंडा एक 2 in 1 recipe है। इसके गुठलियों के भी दाम होते हैं, यानी कि इसके अंदर का जो पार्ट होता है उसकी भी एक सिंपल और टेस्टी सब्जी बनती है। तो चलो शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ यूज़ किए हैं टिंडे के अंदर का पार्ट जो हमने निकाल के अलग से रख दिया था, उसको थोड़ा चॉप कर लिया है। चना दाल, इसको मैंने 20 मिनट सोक किया था थोड़े गुनगुने पानी में। बारीक कटा हुआ प्याज और कड़ी पत्ता, और हमारे घर में जो नॉर्मल सूखे मसाले होते हैं वो यूज़ करेंगे।
तो सबसे पहले एक पैन में 2 से 3 टेबलस्पून तेल डालें। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे राई, जीरा और बारीक कटा हुआ प्याज। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्याज जल्दी गल जाए उसके लिए नमक भी डाल देंगे और इसे 3 से 4 मिनट प्याज गलने तक पकाएंगे। अब इसमें कड़ी पत्ता और सोक किया हुआ चना डाल के मिक्स कर लेंगे। अब मैं डाल रही हूँ सूखे मसाले, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे टिंडे का अंदर वाला पार्ट जो हमने निकाल के रख दिया था। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे और 5 मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। देखिए, ये मसालों के साथ अच्छे से भून गया है। अभी आधा टीस्पून गरम मसाला डाल लेते हैं और मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा पानी। हमें इसकी ग्रेवी नहीं बनानी है, हम इसकी सूखी सब्जी बना रहे हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा ही पानी डालेंगे, बस इतना कि चना दाल अच्छे से पक जाए। अब इसको 3 से 4 मिनट ढक के पकाएंगे। 3 से 4 मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। देखिए, पानी अच्छे से सूख गया है और तेल भी कॉर्नर से अलग हो रहा है। चना दाल भी पक गई है। मैं आपको थोड़ा कैमरा के पास से दिखाती हूँ। अब इसमें हरा धनिया डाल के गार्निश कर लेंगे। तो चलो इसे भी सर्व कर लेते हैं। आप इस सब्जी को ज़रूर ट्राई करें। आप इसे टिफ़िन में भी लेके जा सकते हैं। इसे खाने के बाद सब लोग आपसे पूछेंगे कि ये कौन सी सब्जी है।
टिंडे की ऐसी सब्जी उन्होंने कभी नहीं खाई होगी। ये सब्जी बहुत ही जल्दी और फटाफट बन जाती है और आपने तो देखा ही है, ज़्यादा इंग्रेडिएंट की ज़रूरत भी नहीं है। मुझे उम्मीद है आपको आज की दोनों रेसिपीज़ अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कीजिए। मुझे आपके कमेंट का रिप्लाई करना बहुत अच्छा लगता है। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मैं मिलती हूँ आपको अगले वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए और मेरे वीडियोस को देखते रहिए। Stay happy, stay healthy.